कोरोना वाइरस की कोई वैक्सीन अप्रू होने के बाद भी उसकी परियाप्ट डोज उपलब्द कराना सरकारों के लिए बड़ी चुनौती है बारत में टीकाकरण की योजना बनाई जा रही है और इसमें राज्युसे भी इंपूट्स मांगे गए है केंद्रिय स्वास समंत्री डॉक्टर हर्शवर्दन ने रविवार को कहा कि सरकार जुलाई 2021 सक 40-50 करोड डोज हासिल करने की उमीद कर रही है इसमें 20-25 करोड लोगों को टीका लग जाएगा यानि सरकारी अनुमान के हिसाब से जुलाई तक केवल 20 फिसदी आबादी को ही वैक्सिन मिल पाएगी बारत की वर्थमान जन संख्या 130 करोड बताई जाती है भारत में तीन वैक्सिन इंसानों पर ड्रायल के दूसरे और तीसरे दौर में है हर्शवर्दन ने कहा कि सरकार वैक्सिन के बंडारण और टीका करन की प्रक्रिया को लेकर फ्रेमवर्ग तैयार करने के अंतिम चरण में है हर्शवर्दन ने बताया कि वैक्सीन एक बार डेटा वैलिडेट हो जाए तो वैक्सीन को अप्रूवल मिलने में देरी का कोई तुक नहीं है उन्होंने कहा कि नीतियायोक के डॉक्टर वी के पोल की अगवाई में एक हाई लेवल कमिटी पूरा प्लान बना रही है किस देश की वैक्सीन कब उपलब्द होगी फार्मा कंपनियों से उनकी वैक्सीन के बारे में जानकारी लेना और भारत में परियाप तो ठीके मोहया कराना इस कमिटी का जिमा होगा इवेंटरी और सप्लाई चेन मैनेजमेंट के लिए बी इंतिजाम किये जा रहे है वैक्सीन के कंसाइनमेंट्स की रियल टाइम ट्रेकिंग होगी और ब्लैक मार्केटिंग नहीं होने दी जाएगी केंदर सरकार वैक्सिन हासिल करने के बाद राज्यो को डोस बेजेगी राज्यो को वैक्सिन की स्टोरेज और टीका करन का इंतिजाम करना होगा स्वास्य मंत्री के अनुसार वैक्सिन 2021 की तीसरी तिमाई से ही उपलब्द हो पाएगी उन्होंने बताया कि राज्जों से ऐसे लोगों की लिस्ट मांगी गई है जिने पहले टीका लगाया जाएगा हर्श्वर्दन ने कहा कि शुरुआती डोज, डॉक्टर्स, नर्सिस, पेरामेडिकर्स जैसे हेल्थ केर वर्कर्स को मिलेगी वैक्सिन के अंदर सरकार हासिल करेगी इसलिए राज्जों से कहा गया है कि वे वैक्सिन निर्माताओं से कोई डिल न करे इस खबर के बारे में अपने वीचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिक कर बताएव वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों की साथ शेयर कना ना भूले साथ ये कोरोना वैक्सिन से जुड़ी है खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर ले